नमस्कार, NMF News पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। यूपी की नौ सीटों पर उपचुनाव हुआ, जिनके बारे में समाजवादियों का ऐसा दावा था कि bjp का इस बार तो सूपड़ा साफ कर ही देंगे, क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी बहुत है बुलडोजर को लेकर। लेकिन जब नतीजे सामने आए तो पता चला कि सात सीटें bjp के खाते में गई और सिर्फ दो सीटें समाजवादी पार्टी बचाने में कामयाब रही। वो सीसा मऊ की सीट रही और करहल की सीट रही। हालांकि bjp के उम्मीदवारों ने दोनों सीटों पर कड़ी टक्कर दी। बुलडोजर की समाजवादियों ने, समाजवादी पार्टी ने बहुत बात की, कार्रवाई को बिल्कुल गलत ठहराया। एक जमात सुप्रीम कोर्ट भी पहुंची, सुप्रीम कोर्ट के भी कई फैसले आए। लेकिन अब लोग ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव की का जो घमंड था वो इन नतीजों के बाद टूट गया है। क्या वाकई में ऐसा है? अगर ऐसा है तो क्यों ऐसा है? उसी पर ज़्यादा चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी ROHIT PANDEY। रोहित, क्या वाकई में ऐसा है कि अ, अखिलेश यादव का घमंड इन नतीजों के बाद टूट जाएगा?
देखिए, जिस तरीके से नतीजे उपचुनाव के आए, उन नतीजों को आप केवल एक उपचुनाव का नतीजा नहीं देखेंगे। उन नतीजों को देखने से पहले आप चार जून को uttar pradesh में जो नतीजे आए, वो जो bjp के पक्ष में नहीं थे, जहां से उम्मीद थी कि अगर bjp साठ सीट ले आएगी, अस्सी के अस्सी बात कर रही थी, साठ सीट ले आएगी तो बहुमत bjp के पास होगा आ, केंद्र में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसके कारण दो सौ चालीस पर bjp रुकी। फिर नायडू और नीतीश के सहारे सरकार तीसरे कार्यकाल की मोदी की चल रही है। और ये बहुमत क्यों नहीं मिला, इसके सबसे बड़े कारण अखिलेश यादव रहे। उन्होंने जिस तरीके से राहुल गांधी के साथ मिलकर uttar pradesh में चुनाव लड़ा, इंडिया गठबंधन ने जो जीत दर्ज की वो उनके लिए बहुत बड़ी जीत थी, उन्हें भी उम्मीद नहीं थी। तमाम उस वक्त सपा नेताओं के भी बयान आए कि ये जीत हमारी जीत के साथ-साथ bjp की हार है। उसमें ये बताया गया कि bjp से लोग थोड़ा नाराज थे, कट गए थे, इसीलिए वो हाँ राम मंदिर को नहीं बना पाए, फैजाबाद सीट चली गई थी।
कट गए हैं, राम मंदिर को भी नहीं बुना पाए।
तो अखिलेश यादव को लगा कि देखिए यार, इतनी सीटें हमने हासिल कर ली, सबसे बड़ी पार्टी हम बन गए, इतिहास में जो प्रदर्शन हम कभी नहीं कर पाए, पिता मुलायम सिंह यादव जो कि इतने कद्दावर नेता थे, उनके काल में जब वो संभाल रहे थे सपा, तब हमारी पार्टी ये नहीं कर पाई। तो अखिलेश को लगा कि हाँ मैंने वो कर दिखाया है, और उसमें congress का भी बहुत बड़ा योगदान नहीं था उसमें। आ, हाँ वो तो सात सीटें congress सपा के साथ, बिल्कुल congress तो सात सीटें इसीलिए जीत पाई क्योंकि वहाँ सपा का साथ था, सपा के कैंडिडेट नहीं थे।
नहीं, congress का राजनीतिक अस्तित्व कितना है uttar pradesh में? वो लड़ी नहीं उपचुनाव में एक भी सीट पर।
तो ऐसे में जिस तरीके से अखिलेश यादव सबसे बड़ी नेता बनकर uttar pradesh में उभरे, उन्हें लगा कि अब यहाँ से सत्ताईस में हम योगी आदित्यनाथ को भी हटा सकते हैं उसके आधार पर।
रोहित, मैं सत्ताईस में जाऊं उससे पहले मुझे बताइए जी।
लेकिन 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 ये जो उपचुनाव के नतीजे आए, जिसमें मैं सबसे ज़्यादा जिक्र करूंगा, अगर आप दो हज़ार चौबीस लोकसभा में फैजाबाद और अयोध्या की बात कर रहे थे तो यहाँ पर कुंदरकी का जिक्र करूंगा। अगर वहाँ पर हिंदुओं ने वोट नहीं किया निकलकर, तो यहाँ पर मुस्लिमों ने निकलकर वोट किया, वो भी bjp के लिए कर दिया।
हम्म।
तो ऐसे में अखिलेश यादव जो इस गुरूर में थे कि मुस्लिम हमसे छिटकेगा नहीं, राहुल गांधी जो ये सोच रहे थे कि मुस्लिम हमसे छिटकेगा नहीं, उनको नकार दिया। कुंदरकी वालों ने ये बता दिया कि नहीं, हम आपकी बपौती नहीं हैं, हम आपको वोट नहीं करेंगे। और यही वजह है कि अखिलेश यादव को अब समझ आ गया होगा कि भाई मैं जहां था फिर से वहीं पहुंच आया हूं।
तो मुसलमानों पर जो घमंड था वो टूट गया।
जी।
लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि 2024 आपने लोकसभा का जिक्र किया, वो क्या था? वो जो सैंतीस सीटें आई और आज जो दो सीटें नौ में से सिर्फ दो सीटें जीतने में समाजवादी पार्टी कामयाब रही, तो वो क्या था?
देखिए, अ, 2024 चार जून को जो नतीजे आए जिसमें bjp 40 भी नहीं पहुंच पाई, जो 80 की 80 बात कर रहे थे, वो मैं उसी दिन से कह रहा हूँ, sapa की जीत से ज़्यादा bjp की गलत रणनीति का परिणाम था। गलत रणनीति कैसे? पहली बात, जो लिस्ट भेजी गई uttar pradesh के cm yogi आदित्यनाथ की तरफ से कि इन इन कैंडिडेट को हटाइए और वहाँ पर ये प्रत्याशी उतरने चाहिए, उन कैंडिडेट को नहीं हटाया गया और उन्हीं सीटों पर अधिकतर हार मिले। दूसरी बात, आरएसएस से जो नाराज़गी थी उस वक्त, जेपी नड्डा का जो बयान था और ऐसे तमाम बयान अंदर खाने चल रहे थे कि आरएसएस की ज़रूरत हमें नहीं, हम उनसे बड़े संगठन और बड़ी पार्टी हैं, तो उसकी नाराज़गी थी कि आरएसएस ने काम नहीं किया, वरना मोहन भागवत के प्रवास हमेशा होते हैं चुनाव के आसपास और उस प्रवास से बहुत इन्फ्लुएंस होते हैं।
हम्म।
हरियाणा में हमने देखा किस तरीके से आरएसएस ने खेल पूरा पलट दिया, जहां पर लग रहा था कि congress की हवा है, वहां bjp प्रचंड बहुमत के साथ आई। तो वो जो नाराज़गी थी, केशव प्रसाद मौर्य की तनातनी थी akhilesh योगी आदित्यनाथ से, अमित शाह को लेकर बात की गई कि उनकी भी नहीं बन रही है तो योगी आदित्यनाथ से, तो इन सब बातों का फ़र्क पड़ा। उत्तर हाँ, और फिर वो केजरीवाल के इस बयान ने कि हटा दिए जाएंगे योगी आदित्यनाथ, तो आम जनता को लगा कि भाई योगी को हटा देंगे, आम जनता की जो भाषा है, बाबा को हटा देंगे, बाबा को हटाने से पहले हम तुम्हें ही यहाँ से हटा देंगे।
और झूठे जो नैरेटिव गढ़े गए।
ये आम जनता के बीच में गया, जो योगी आदित्यनाथ को मानते हैं, जो योगी आदित्यनाथ के चेहरे पर वोट करते थे, उन्होंने bjp को हराने के लिए वोट कर दिया। और इसके अलावा वो कैंडिडेट जिनको वो टिकट नहीं दिया गया, जिन्होंने चार पाँच साल तक मेहनत की, उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये काम किया कि चलो यार अपने बूथ से हम ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे, और धीरे धीरे करते करते ये कई जगह कई जगह बात फैल गई।
हम्म।
आप देख लीजिए संगीत सोम किस तरीके से और संजीव बालियान का किस तरीके से टक्कर थी।
संजीव बालियान के साथ हुआ।
तो ये हो गया कि कार्यकर्ता भी नाराज़ हो गए, कार्यकर्ताओं को बहुत अहमियत नहीं दी गई, उसकी भी नाराज़गी निकल कर आई। ये चौब तेईस तारीख आते आते जब हम आज आज चौबीस को बात कर रहे हैं, महाराष्ट्र और उसके उपचुनाव के नतीजे आ चुके हैं यूपी के, तब ये सब चीज़ें बदल गई। bjp संगठित हुई, संगठन मजबूत हुआ, आरएसएस ने फिर से काम करना शुरू किया और उसका नतीजा ये है कि सात सात सीटें आपके पास।
ठीक है, ये ये ठीक है, आपकी आपकी ये बात ठीक है, आपने दो तीन फैक्टर जो बताए वो ठीक है। आ, ये भी ठीक है कि जो कमियां की bjp की तरफ से, जो कमियां की गई उन पर आ, अब काम किया, और पिछले चार महीनों में काम किया, नतीजे आपके सामने हैं।
हम्म।
तो क्या अखिलेश यादव अपनी कमी पर काम नहीं करेंगे सत्ताईस में?
देखिए, अखिलेश यादव अगर काम करना होता तो वो सत्रह के बाद भी कर लेते, वो उन्नीस के बाद भी कर लेते, वो बाईस के बाद कर लेते, चौबीस में चलिए अच्छा प्रदर्शन था।
और वो अच्छा प्रदर्शन मैं फिर कह रहा हूँ, अखिलेश यादव या राहुल गांधी की वजह से नहीं था, वो bjp की अंतरकलह की वजह से था, कार्यकर्ताओं की नाराजगी से था, आरएसएस के सक्रिय न होने की वजह से था। मैं हर बार कहता हूँ कि आरएसएस अगर अपने पे आ जाए, आरएसएस ने जहाँ पर मेहनत कर दी वहाँ पर इतना खराब प्रदर्शन नहीं हो सकता जैसे 24 में uttar pradesh में चार जून को हुआ।
हम्म।
तो वही मैं कह रहा हूँ कि akhilesh 27 के लिए करेंगे, लेकिन akhilesh के अलावा इस पार्टी में है कौन? मुझे ये सबसे बड़ा सवाल है। शिवपाल यादव हाशिए पर है, अब डिम्पल यादव कितना सक्रिय रहती हैं सबको पता है, धर्मेंद्र यादव आजमगढ़ कितना जाते हैं जीतने के बाद, ये हमने वहाँ के कवरेज के दौरान भी देखा, हालांकि वो जीत गए।
ठीक है रोहित, ये हाँ।
तो अखिलेश यादव अकेले हैं, ट्विटर की राजनीति करते हैं और वो उन मुद्दे को उठाते हैं जिस पर जनता उन पर भरोसा नहीं करती।
बिल्कुल।
अब अखिलेश यादव मुद्दा उठाते हैं कि बुलडोजर की कार्रवाई अतीक अहमद और आ, आ, मुख्तार अंसारी पर क्यों चले, जनता कह रही क्यों नहीं होनी चाहिए भाई, अगर थोड़ी चलिए इलीगल तरीके से भी हो गई तो मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद या विकास दुबे ने कौन से बहुत अच्छे बढ़िया काम कर दिए थे जो उनके लिए दिल में जगह रहे और सरकार उनके खिलाफ एक्शन ले।
हाँ।
फिर दूसरी बात आती है कि अखिलेश यादव कहते हैं कि इनकाउंटर में यादवों को टारगेट किया जाता है, दूसरी तरफ ये रिजल्ट आता है कि आपके पिताजी के कार्यकाल में ही सबसे ज़्यादा इनकाउंटर किए गए थे और योगी आदित्यनाथ के तो कार्यकाल में आप मुस्लिमों का एक तरफ इनकाउंटर दिखा देते हैं और फिर हिंदुओं की जातियां बांट के कह देते हैं कि यादवों का इतना हुआ, कश्यप का इतना हुआ, ब्राह्मण का इतना हुआ, लेकिन ओवरऑल जब आप आते हैं तो हिंदुओं का सबसे ज़्यादा इनकाउंटर हो जाता है।
हम्म।
तो जनता इस बात को समझने लगी, सोशल मीडिया आ चुका है हर जगह, तो वो जो शगुफा गढ़ते हैं ट्विटर पर बैठकर अखिलेश यादव, उसको जनता समझने लगी और ट्विटर से राजनीति नहीं हो पाएगी।
ठीक रोहित हम्म।
इसी चुनाव में देख लीजिए, योगी इतना एक्टिव थे, अखिलेश यादव बहुत कम।
अखिलेश यादव ने एक एक रैली की, योगी आदित्यनाथ ने नौ नौ रैलियां की एक एक सीट पर।
हम्म, बस यही फर्क है।
आखिरी सवाल रोहित, बिल्कुल जो मेरा बिल्कुल छोटा सा जवाब दीजिएगा कि मुसलमान जो इस बार इस उपचुनाव में bjp के साथ आए हैं वो रहेंगे या फिर वही जो उनके बारे में कहा जाता है कि जहां फायदा दिखता है वो वहीं जाएंगे?
देखिए, कुंदरकी का जिक्र लगातार हो रहा है, नहीं अभी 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 एग्जाम्पल कुंदरकी ही है।
कुंदरकी एक एक्सेप्शन भी हो सकता है। हम्म।
कुंदरकी का लगातार हो रहा है कि वहाँ पर मुसलमान bjp के साथ आ गए, तो उसके हमें दो पहलू समझने पड़ेंगे।
हम्म।
पहला पहलू ये कि वहाँ पर केवल समाजवादी पार्टी लड़ रही थी, अगर अभी चुनाव लड़ा जाए congress भी लड़ ले और सभी पार्टियाँ उतर आए, बीएसपी भी पूरा दम लगा दे और जो मान लीजिए आज़ाद समाज पार्टी ने दम लगाया ही था, चंद्रशेखर भी उसी तरीके से एक्टिव हो जाए, तब मुसलमान बढ़ जाएगा और तब मुसलमान बटेगा तो वो bjp को विकल्प नहीं चुनेगा।
हम्म। हम्म।
उसके लिए मैं हर बार कहता हूँ कि अधीर रंजन चौधरी ने बहुत काम किया बंगाल में, लेकिन जैसे यूसुफ पठान का नाम उन्हें दिखा, वो यूसुफ पठान जो कि शायद उससे पहले कभी वहाँ गए नहीं रहे होंगे, क्रिकेट खेलते रहे।
हम्म।
इनफैक्ट यूसुफ पठान जब नाम का ऐलान हो गया तो उन्होंने ममता बनर्जी से कह दिया कि मैं श्रीलंका का दौरा करके आ रहा हूँ, वहाँ पर लीग खेल के आ रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं चुनाव प्रचार में हिस्सा लूँगा।
हम्म।
तब भी यूसुफ पठान के नाम पर वोट पड़ गया क्योंकि यूसुफ पठान थे। तो कल को अगर ऐसे ही विकल्प आ, मिलेगा वहाँ पर मुस्लिमों को, तब वो कमल पर बटन नहीं दबाएंगे, कुछ भी हो जाए, आस्था है।
मतलब ये अस्थाई है, स्थायी नहीं है।
हाँ।
लेकिन फिर भी जो नतीजे उपचुनाव के आए हैं उन्होंने कहीं ना कहीं अखिलेश यादव की आंखों को खोलने का काम तो किया ही है, और वो जो घमंड था कि मुसलमान मुझसे अलग होकर कहीं जा नहीं सकते, वो वो एक तरीके से कहें कि उस पर बुलडोज़र ही चल गया, जिस तरीके से बुलडोज़र किसी भी अवैध निर्माण को तहस नहस कर देता है, ठीक वैसे ही अखिलेश यादव के अरमानों को भी तहस नहस कर दिया गया। बहुत बहुत धन्यवाद रोहित चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए। दर्शकों, चर्चा कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।